Assalamu alaikum students, welcome to my YouTube channel. I hope you all are fine. In this video we will discuss about a short story Property of Women that was written by Sara Suleri. First of all we will see who was Sara Suleri. Sara Suleri एक Pakistani American Writer हैं। उनका ज़्यादातर वक्त पाकिस्तान में गुजरा। उन्होंने बी ए एम ए भी पाकिस्तान से ही किया और पी एच डी अमेरिका से की। उनकी जो सेकेंडरी स्कूलिंग है वो भी पाकिस्तान से ही है। उनकी इस स्टोरी का जो टाइटल है PROPERTY OF WOMEN, ये फेमिनिज़म का की एलिमेंट है। यानी एक औरत की प्रॉपर्टी क्या होती है, उसकी पोजेसेशन क्या होती है। यहाँ इसको सिंबॉलिक मैनर में पेश किया गया है कि जो उसकी हया होती है और उसकी ख़ुददारी होती है, इसके बारे में बताया गया है। अगर हम इसके करेक्टर्स की बात करें तो इसमें एक सारा है जो स्टोरी की नरेटर है और हलीमा जो सारा के घर पर काम करती है। हलीमा के हस्बैंड का नाम गुलाम है जो सुई गैस कंपनी में मुलाजिम होता है। अल्लाह रखा हलीमा का बेटा होता है और उसकी बेटी का नाम गुलबदन होता है। Pathar nadi जो है वो हलीमा का इमेजिनेटिव लवर है। वो उसे लाहौर में देखती है और देखते ही उसे उससे प्यार हो जाता है, लेकिन उनमें कोई सेक्सुअल रिलेशन नहीं था। Let's discuss the summary. Story जब शुरू होती है तो ये सेक्सुअल डिज़ायर के आइडिया से शुरू होती है, यानी जो औरत की प्रॉपर्टी है, जो जो उसकी सेक्सुअल डिज़ायर है वो उन्हें कैसे कंट्रोल करती है, यही उसकी प्रॉपर्टी है। स्टोरी में दिखाया गया है कि एक मेड होती है जो सारा के घर में काम करती है। ये बहुत गरीब होती है और इसका हस्बैंड सुई गैस कंपनी में मुलाजिम होता है। इसको सफाई सुथराई करके पैसे कमाने पड़ते हैं, लेकिन यह बहुत ज़्यादा खुददार होती है और इसे अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट का बहुत ख्याल होता है। ये स्मोकर होती है लेकिन सिगरेट भी किसी से मांग कर नहीं पीती। इसकी जो ऑनर सारा है वो भी स्मोकर है, वो उसे अपनी हाफ सिगरेट पीने के लिए दे देती है। हलीमा को कहानियाँ सुनाने का बहुत शौक़ होता है। हलीमा सारा को इधर उधर की स्टोरीज़ बताती है, उसे अपने हमसायों की बातें बताती है और अपनी बहन जिसे वो इवल कहती है क्योंकि वो पैसे की खातिर लोगों के बच्चे तक अबॉर्ट करवा देती है। वो कच्ची आबादी में रहती होती है, हालांकि जो सारा होती है वो गुलबर्ग फाइव में रहती है। ये एक बड़ी लकीर खींच देता है सोशल और कल्चर डिफरेंस में, यानी एक इतनी अमीर है और दूसरी इतनी गरीब है। सारा कन्वर्सेशन के दरमियान हमेशा अपनी हाफ सिगरेट अपनी मेड को दे देती है और फिर वो सारा को Pathar nadi के बारे में बताती है जो पेशावर में रहता है और हर सत्रह साल के बाद लाहौर आता है। उसे एक इंसेक्ट सिकैडा से तशबीह दी गई है जो बरसात के मौसम में निकलता है। हलीमा सारा को बताती है कि उसकी जो आंखें हैं वो सूरज हैं और उसकी जो हड्डियां हैं वो सूरज की रोशनी हैं। वो इसको मेटाफोरिकली यूज़ करती है। फिर वो कहती है कि जब मैं बहुत ज़्यादा काम कर लेती हूँ और मेरे जिस्म में बहुत दर्द होता है तो मैं उसकी आंखों के बारे में सोचती हूँ।
ये सुनने के बाद सारा उसे डांटती है कि तुम इतनी मेटाफोरिकली बातें करती हो। तो फिर हलीमा उसे कहती है कि मुझे तो लगता था आपको ब्यूटी का बहुत पता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हलीमा को सारा पर बहुत ट्रस्ट था, इसलिए वो उससे हर बात शेयर करती थी। बातों बातों में वो गिल्ट भी शो करती है और ये ज़ाहिर करती है कि जो अल्लाह रखा है वो उसके उसकी लेजिटिमेट औलाद है। हालांकि वो अनपढ़ होती है लेकिन वो उसे फिर भी गलत समझती है। वो ये बात बार बार करती है कि जो अल्लाह रखा है वो ग़ुलाम का बेटा है और उसने कोई गलत काम नहीं किया। यहाँ पर स्टोरी एंड हो जाती है। इसमें फेमिनिस्टिक टच दिया गया है, यानी जो औरत की सेक्सुअल डिज़ायर को दिखाया गया है कि किस तरह वो उसे कंट्रोल करती है। ये भी एक प्रॉपर्टी के तौर पे दिखाया गया है। यहाँ प्रॉपर्टी को दो मीनिंग्स में दिखाया गया है। एक तो ये है कि उनकी अपनी अपनी प्रॉपर्टी है, यानी एक कच्ची आबादी में रहती है और दूसरी गुलबर्ग में रहती है। लेकिन जो दूसरी प्रॉपर्टी है वो उनकी हया है, उनकी मोडेस्टी और उनकी थाट्स हैं। और आखिर में लाहौर के मौसम और पार्टीशन का जिक्र करते हुए स्टोरी एंड हो जाती है। ये स्टोरी जो थी वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक में लिखी गई, यानी जो करेक्टर्स हैं वो अपनी इनर थाट्स में बातें करते हैं, वो अपनी इनर स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में बातें करते हैं। That's all for today. Stay blessed, keep watching. Thank you. अल्लाह हाफिज़।